IELTS crack करने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है इम्पॉर्टेंट गाइडेंस, एंड गाइडेंस के साथ साथ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारी इन्फॉर्मेशन एंड नॉलेज, कि हमें राइट इन्फॉर्मेशन राइट गाइडेंस हमें कहाँ से मिल रही है, देन हम अपना ielts exam बहुत अच्छे तरीके के साथ क्रैक कर सकते हैं without any tension, without any burden. Because आज की डेट के अंदर कंपटीशन बहुत बड़ा है, बट हमें अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए कुछ ना कुछ डेफिनेटली करना पड़ता है। Myself Manpreet and you are watching your favourite channel IELTS WALA INDIA। आप सबका बहुत ज़्यादा स्वागत करता है। इन दिस वीडियो मैं आपको सिखाऊंगा कि आप स्पीकिंग में कैसे 9 बैंड स्कोर ले सकते हो, और ये भी गारंटी देता हूँ, आप इंस्टीट्यूट में जाते हो 5000, 8000, 10,000 रुपया फीस देते हो, हम क्लासेस का कोई भी पैसा नहीं लेते। इवनिंग टाइम मेरी क्लास थी रीडिंग की, उसका लिंक मैंने दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये क्लास है हमारी स्पीकिंग के ऊपर, बहुत अच्छे तरीके के साथ आप स्कोर कर सकते हो। इंस्टीट्यूट में ऐसा नहीं सिखाते, IELTS WALA INDIA आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सिखा रहा है। अगर आपको प्रेडिक्शन मटेरियल चाहिए, आपने अपनी स्क्रीन के ऊपर देखा प्रेडिक्शन 100% हिट। प्रेडिक्शन का मीन्स होता है कुछ मटेरियल होता है चूज़ किया गया, उसी में से हमें एग्जाम में देखने को मिलता है। जैसे कि हम 20-25 क्यू कार्ड्स देते हैं, 20 हम लिसनिंग की वीडियोस देते हैं एंड 20 रीडिंग्स देते हैं। और सेम आपने प्रूफ देख ली है। क्लासेस की टाइमिंग है जो हमारी वो 4 P M and 8 P M है। ज्वाइन कर सकते हो Telegram group and Instagram account, link आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। And must subscribe this channel.
Thank you so much for watching, myself Manpreet. और आज आपको स्पीकिंग में अगर आपको हद से ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, कैसे 9 बैंड स्कोर ले सकते हो, आज आपको सिखाऊंगा। मैं हमेशा आपको बोलता हूँ को ईडियम्स को यूज़ करो, ईडियम्स एंड वोकैबुलरी यूज़ करो। अगर आप ईडियम्स को एंड वोकैबुलरी को यूज़ करते हो, आपका स्कोर 100% जाता है। बिकॉज एग्जामिनर सबसे ज़्यादा जो इम्प्रेस होता है ना, वो होता है ईडियम से। अगर आप ईडियम्स यूज़ करना सीख गए राइटिंग के अंदर, अपनी स्पीकिंग के अंदर, तो मैं गारंटी देता हूँ 7.5 से कम नहीं आएंगे अगर आपके 4.5 आते हैं आपके इंस्टीट्यूट में। बट आपको सीखना होगा। अगर आपका जिस इंस्टीट्यूट में आप 5000 देते हो, 6000 देते हो, वहाँ पर नहीं सिखाते, तो मैं आपसे कोई भी पैसा नहीं ले रहा। ना तो मैं आपसे 5000 ले रहा हूँ, ना मैं आपसे 6000 रुपया ले रहा हूँ, ना मैं आपसे 9000 रुपया ले रहा हूँ। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको स्टडी कराऊंगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पढ़ाऊंगा। अगर आप पढ़ना चाहते हो, अगर आप 7.5 स्कोर लेना चाहते हो, तो मस्ट सब्सक्राइब दिस चैनल। मैं आपसे कोई पैसा नहीं ले रहा। और अभी इवनिंग टाइम चार बजे हमारी थी रीडिंग की क्लास और उस रीडिंग की क्लास में मैंने एमसीक्यू सिखाए थे और एमसीक्यू इस तरीके से सिखाए हैं जो कभी भी आपको इंस्टीट्यूट में सिखाए नहीं जाएँगे। पाँच हज़ार दे लो, पंद्रह हज़ार दे लो, चाहे बीस हज़ार दे दो इंस्टीट्यूट्स वालों को, उस वे के साथ आपको कभी भी डिस्कशन नहीं करवाई होगी जिस तरीके से मैंने फोर चार P M, four P M मैंने क्लास लगाई थी। और अगर आप भी उस क्लास को भी देखना चाहते हो, इस क्लास को भी देखना चाहते हो, देन मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, as well as comment box में दे दिया है, वहाँ पर जाकर आप देख सकते हो। अगर आपको प्रेडिक्शन मटेरियल चाहिए, if you want to get a predict material, then you can drop me message on my WhatsApp number, but you have to buy. आप whatsapp के ऊपर मुझे मैसेज कर सकते हो प्रेडिक्शन मटेरियल के लिए, एज वेल एज प्रूफ चाहिए, प्रूफ आपको मिलेंगे मेरे इंस्टाग्राम के ऊपर। डेली फोर पी एम हमारी क्लास होती है एंड एट पी एम हमारी क्लास होती है डेली। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो आप फॉलो कर सकते हो मुझे IELTS WALA INDIA Instagram के ऊपर एंड ज्वाइन कर सकते हो मेरा Telegram group. दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहाँ पर डेली क्लास का आपको लिंक मिलेगा। डेमो अभी आपको दिखा देता हूँ कि हम कैसे स्टडी करवाते हैं बिना कोई पैसा लिए। बस शर्त एक है, बस ओनली एक शर्त है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, करंट स्कोर भी आएगा और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल वीडियोस भी आपके लिए रहेंगी। तो आज का जो हमारा टास्क है, ये रहे मेरे वोकैबुलरी एंड इडियम्स कैसे यूज़ करने वो दिखाता हूँ आपको। Describe a tall building in your city you like और डिसलाइक, कि कोई ऐसी बिल्डिंग जिसको आप पसंद करते हो या फिर आप उसको पसंद नहीं करते। Where it is, what is the used for, what, what it looks like, explain why you like और डिसलाइक इट। ये मेरे वोकैब, ये मेरे वर्ड्स हैं और यहाँ से मैं अपना स्टार्ट करता हूँ अपना क्यू कार्ड और बहुत अच्छे तरीके से सिखाऊंगे, बहुत सिंपल वे के साथ। The place where I live has a many mesmerising buildings, means कि the place where I live, कि जहाँ पर द प्लेस है जहाँ पर मैं रहता हूँ। मिजमाइजिंग बिल्डिंग्स का मतलब होता है अट्रैक्टिव, यहाँ पर लिखा भी हुआ है, इसका मतलब क्या है, अट्रैक्टिव, कि जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ पर बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बिल्डिंग्स हैं। अब अपने वर्ड्स को चेंज करो, अपने अट्रैक्टिव की जगह क्या लिखना है, मेजरमाइजिंग। मेजरमाइजिंग का मतलब होता है attractive building. And each has its own importance, कि उसकी सबकी अपनी इंपॉर्टेंस है। Some are for tourist attraction. अब देखिए नेक्स्ट में उसने क्या किया कि some are for tourist attraction, कि टूरिस्ट की को उत्साहने के लिए वहाँ पर विजिट करते हैं टूरिस्ट, उनके लिए वो बनी हुई है। Where if you have a historical significance, कि वहाँ पर कुछ हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस बिल्डिंग्स भी हैं। However There is one tall building which I like the most, कि मुझे एक बड़ी बिल्डिंग पसंद है जिसको मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। It is A B C mall, कि वहाँ पर एक ए बी सी मॉल बना हुआ है। It is a constructed a few year ago, कुछ साल पहले ही वहाँ पर बना था। It is constructed a few year ago only. Previously, we used to face trouble buying a variety of things because there was no particular place where everything is a necessity could be found. कि जहाँ पर मैं रहता हूँ वहाँ पर प्रॉब्लम थी कुछ ना कुछ चीज़ों को बाय करने की, बट वहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं था। और देन वहाँ पर ए बी सी मॉल बना। When we learned that the government was taking the initiative a build a mall, कि वहाँ पर गवर्नमेंट के द्वारा एक बड़ा सारा मॉल को स्थापित किया गया। We all were, we all were over the moon on hearing it, means कि ओवर द मून का मतलब है वेरी हैप्पी। इस ईडियम को यूज़ करें, ओवर द मून का मतलब क्या है, वेरी हैप्पी। एंड वहाँ पर इसका मतलब है we all were, we all were very happy on the hearing it, कि जब हमने इसके बारे में सुना हम बहुत खुश थे। और इसको ईडियम में यूज़ करा गया we all were over the moon on hearing it, कि जब हमने इसके बारे में सुना कि हम बहुत ज़्यादा खुश थे। देखो बच्चे, अगर यूज़ करोगे ना यार, स्कोर ऑटोमेटिक आएगा। अब आप बताओ, ऐसी चीज़ें आपको इंस्टीट्यूट में सिखाते हैं? नहीं सिखाते ना। कमेंट में ज़रूर बताना आप किन से, मैं नाम तो नहीं पूछना चाहता आप किस इंस्टीट्यूट में हो, फीस कितनी भरते हो, इसका ज़रूर बताना कि आप सात हज़ार फीस भरते हो बट ऐसे नहीं सिखाते। तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो, आप हकदार हो फ्री ऑफ कॉस्ट सीखने के, घर पर बैठे IELTS कर भी सकते हो यार। Just make a trust with us, trust बनाओ हमारे साथ, डेफिनेटली क्लियर करवाएंगे आपका IELTS। कोई बड़ी लैंग्वेज नहीं है ये, just you can learn lot of things. Now everything is available in one place, कि now everything is available in one place, कि सब कुछ एक ही जगह पर अवेलेबल है। The cherry, cherry on the cake, अब इसका मतलब भी मैं आपको बताता हूँ कि इसका मतलब क्या है। The cherry on the cake fact is that it is built in the middle of the home town, कि ये एक होम टाउन के अंदर एक बिल्डअप किया गया है। Cherry on the cake additional benefit means कि इसका बहुत बड़ा बेनिफिट है। इसका कितना बड़ा बेनिफिट है आपको दिखाता हूँ। द एडिशनल बेनिफिट, अब इसको चेरी ऑन द केक को the additional benefit fact is that is the built in the middle of the home town, कि ये इसका बहुत बड़ा बेनिफिट है, इसको middle of the home town के अंदर बनाया गया है। So people don't face any problem visiting there, कि लोगों को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती उसको विजिट करने में। I along with my family, कि मैं अपनी फैमिली के साथ जाता हूँ, love to visit there every month in order to buying things of daily need, कि मैं हर मंथ जाता हूँ वहाँ पर और चीज़ों को खरीदने के लिए जो थिंग्स डेली यूज़ होती है मेरी लाइफ के अंदर। Apart from this.
इनको यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Apart from this I love to go there with my siblings to buy branded clothes. कि आप देखिए अब इस सिबलिंग्स को यूज़ करा गया कीवर्ड्स के एक सिनोनिम वोकैबुलरी के अंदर। I love to go there कि मुझे जाना पसंद है, with my sibling to buy branded clothes की अच्छे कपड़े लेने के लिए। अब सिबलिंग्स का मतलब क्या होता है, ए ब्रदर और सिस्टर्स। अब मैं यहाँ पर यूज़ करूँ, अगर मान लो मैं सिंपल तरीके से बोलता हूँ 5.5 लेने हैं, I love to go there with my friends to my family to buy branded clothes, बात सी नहीं बनी। बट अगर यहाँ पर ये वर्ड यूज़ करते हो तो कितनी अच्छी बात बन जाती है। एक थोड़ा सा अट्रैक्टिव होता है, एग्जामिनर भी देखता है भाई है तो ये थोड़ा सा है तो इसका पतले से मुंह वाला, अच्छे कपड़े नहीं पहने, बट इंग्लिश में वर्ड पता नहीं कहाँ से सीख कर आया, पता नहीं किस चैनल वाले ने सिखाए हैं इसको, इसके तो 7 पॉइंट इसको देने पड़ेंगे। अगर ये और भर दोगे तो 8 भी हो सकते हैं। अब depend on you what want, कि आप क्या चाहते हो, what you want dear, depend on you. The products of renamed renowned, the products of renowned brands can easily be found there. अब आप सोच रहे होगे रिनाउंड का मतलब क्या है। अब देखिए अच्छे समझिए इस चीज़ को। The products of, the products of famous brands can easily be found there. Renowned का मतलब है फेमस होना, यहाँ पर भी लिखा हुआ है देख सकते हो, रिनाउंड मतलब कि फेमस, मशहूर। The products of renowned brands can, sorry, brands can easily be found there, कि ब्रांडेड क्लोथ है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है उनको ईजिली फाउंड आउट किया जा सकता है वहाँ पर। There are 5 floor in total, भी इसके 5 फ्लोर है, and it is quite spacious, means it is quite spacious. Spacious का मतलब होता है काफ़ी ज़्यादा स्पेस होना, काफ़ी ज़्यादा मतलब कि आप देख सकते हो स्पेशियस का मतलब है having a lot of space, कि वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, मीन्स कि it is quite having a big space कह सकते हो, लॉट ऑफ स्पेस कह सकते हो। वहीं स्पीशियस का मतलब है कि ज़्यादा स्पेस होना वहाँ पर। देखिए कितना अच्छे तरीके से लिखा गया है। In addition to this tourist also find convenient to visit our home town. Tourist भी कन्विंस होते हैं वहाँ पर विजिट करने के लिए। They can buy things of need which was not possible before the construction of this mall over place, कि वो they can buy things of need, अपनी ज़रूरत के मुताबिक वो चीज़ों खरीद सकते हैं, which not possible before the, कि जो चीज़ें पॉसिबल नहीं थी जब वो मॉल वगैरह वहाँ पर नहीं बना था तब लोग चीज़ों को खरीद नहीं पाते थे अपने नीडली, जो उनको ज़रूरत थी मंथली होम के लिए, everything you know that what will be available in the mall, right. तो वो चीज़ें खरीद सकते हैं।
Besides this, some celebrities have also started coming, coming here to promote their movies songs. कि कुछ सेलिब्रेट्स हैं, सेलिब्रिटीज़ हैं, बड़े-बड़े एक्टर हैं, वो भी वहाँ पर आने लगे हैं अपनी मूवीज़ को प्रमोट करने के लिए, अपने सॉन्ग्स को प्रमोट करने के लिए। This building has really change the lifestyle of people, कि this building has really change the lifestyle of people, कि लोगों का बहुत अच्छा लाइफस्टाइल उसने चेंज कर दिया। I vividly remember were all had a face difficulty to buy things in case of emergency, कि मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद है कि हम काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स को फेस करते थे चीज़ों को ख़रीदने के लिए, इधर उधर जाने के लिए, ठीक है, और इमरजेंसी के अंदर। As I live in the heart of my home town, क्या मैं दिल के बिल्कुल अपना होम टाउन एक दिल बन चुका है, वहाँ पर हर चीज़ अवेलेबल है। This place is just stones throw away from my home. इसका मैं आपको देखिए, this place is just stones throw away, मतलब मेरे घर से कोई ज़्यादा ये दूर नहीं है, मतलब कि नियर बाय। अब स्टोन्स थ्रो अवे का मतलब होता है कि नियर बाय होना। अब एक चीज़ देखिए, मान लो आप कहीं घूमने जा रहे हो, आप चंडीगढ़ जा रहे हो, ठीक है, आप देख सकते हो I, uh, as I live in the heart of my home town, this place is just stones throw away from my home, कि मतलब कि चंडीगढ़ अगर आप बता रहे हो, घूमने फिरने की प्लेस बता रहे हो या किसी भी टाइप की कोई भी बता रहे हो कि ये ज़्यादा दूर नहीं है मेरे घर से। Hence now I can quickly get everything in emergency situation, कि हेंस नाउ क्या मैं क्विक, मैं राउट नाउ क्विकली और बहुत जल्दीबाजी के अंदर मैं हर चीज़ इमरजेंसी के अंदर सिचुएशन के अंदर हैंडल कर सकता हूँ, सब कुछ अवेलेबल है। I believe that every city must have a tall building where everything should be available in one place. और मैं ये उम्मीद करता हूँ, मैं विश्वास करता हूँ कि हर सिटी में, हर डिस्ट्रिक्ट में एक ना एक ऐसी बिल्डिंग डेफिनेटली होनी चाहिए जिसमें सब कुछ अवेलेबल हो। In this way, in this way people can save plenty of time, people can save, अपना टाइम सेव कर सकते हैं। Dwellers of my home town, जो ड्वेलर्स होते हैं of my home town also like this tall building very much, मतलब कि जहाँ के जो रेजिडेंट है, जहाँ के वो लोग हैं, मतलब कि जहाँ पर वो रहते हैं, ड्वेलर्स होते हैं, रेजिडेंट्स, मतलब कि जहाँ पर लोग रह रहे हैं होम टाउन में, कि वो सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं इस बिल्डिंग को। देखिए कितने अच्छे तरीके के साथ एक्सप्लेन करी गई है हर एक चीज़ जो आपका स्कोर इंक्रीज़ कर सकती है। बहुत अच्छे तरीके से। मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताना कि कैसा लगा, और जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना यार, मेहनत लगती है हर चीज़ को करने की। एवरी डे लेना चाहते हो सेम ऐसी क्लासेस तो subscribe this channel. Thank you so much.